बजट का चैप्टर कर लिया तो क्या पास हो जाओगे? बजट के अलावा Balance of Payment और फॉरेन एक्सचेंज भी करूँगा। Balance of Payment और फॉरेन एक्सचेंज मिलाकर सिक्स मार्क्स के हैं, पूरे सिक्स मार्क्स लाऊंगा। तो आज का चैप्टर है हमारा Balance of Payment यानी भुगतान शेष के ऊपर। तो देखो Balance of Payment होता क्या है। अब देखो Balance of Payment क्या होता है। मान लो एक देश है, वो अन्य देशों से अगर वो करता है, जितनी भी ट्रांजेक्शन करता है, इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन्स, उसको जो रिकॉर्ड करता है ना, उसी को बोलते हैं हम Balance of Payment यानी भुगतान शेष। मान लो हमने कितना एक्सपोर्ट किया, कितना हमने इंपोर्ट किया, कितना हमने बाहर वालों से लोन लिया या बाहर वालों को लोन दिया, ये सभी ट्रांजेक्शन्स का रिकॉर्ड जो रखता है उसे बोलते हैं Balance of Payment यानी भुगतान शेष। अब देखो डेफिनेशन में भी वही है कि Balance of Payment क्या है, is an account which records all economic transactions between a country and rest of world. यानी एक देश, मतलब भुगतान शेष वह खाता है जिसमें एक देश व शेष विश्व के बीच होने वाले सभी लेन देनों, आर्थिक लेन देनों का रिकॉर्ड रखा जाता है। इंग्लिश में एक बार डेफिनेशन दोबारा सुनो। Balance of Payment is an account which records all economic transactions between a country and rest of world. Hindi में भुगतान शेष वह खाता है जो एक देश व शेष विश्व के बीच होने वाले सभी आर्थिक लेन देनों का रिकॉर्ड रखता है। अब देखो Balance of Payment के दो अकाउंट होते हैं, एक करेंट अकाउंट, एक कैपिटल अकाउंट, चालू खाता और बचत खा, पूंजी खाता। चालू खाता यानी करेंट अकाउंट क्या होता है? देखो करेंट अकाउंट चालू खाता वो होता है जिसके अंदर विजिबल आइटम को शामिल किया जाता है। विजिबल यानी जिन्हें हम देख सकते हैं, जैसे कि गुड्स यानी वस्तुएं, वस्तुओं को हम देख सकते हैं कि नहीं देख सकते? देख सकते हैं ना। इनविजिबल आइटम अदृश्य वस्तुएं जिन्हें हम अदृश्य आइटम, सॉरी अदृश्य मदे, ये हिंदी में बोलते हैं इसे अदृश्य मदे, इनविजिबल आइटम्स यानी सर्विसेज जिन्हें हम देख नहीं सकते। जैसे मान लो डॉक्टर ने अपनी सेवा एक्सपोर्ट करी दूसरे देश को, या हमने किसी दूसरे देश के डॉक्टर की सेवा ली, तो वो इसमें आएगा करेंट अकाउंट में, चालू खाते में। तीसरा यूनिलेटरल ट्रांसफ़र। यूनिलेटरल ट्रांसफ़र का हिंदी में मतलब होता है एक तरफा हस्तांतरण। तो देखो ऐसा हस्तांतरण जिसके बदले में कुछ दिया नहीं जा रहा। जैसे कि मान लो बांग्लादेश को हमने दान दिया, डोनेशन दी, तो वो एक तरफा हस्तांतरण है ना, डोनेशन अगर हमने दी। या हमने अमेरिका से, यूएसए से या वर्ल्ड बैंक से डोनेशन ली, वर्ल्ड बैंक ने या किसी ने हमें डोनेशन दी, तो एक तरफा हस्तांतरण है, तो इसे भी बोलेंगे यूनिलेटरल ट्रांसफ़र। तो ये सब आएगा करंट अकाउंट में, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज़ है बहुत इंपॉर्टेंट इसमें, वो है रेमिटेंस। एक रेमिटेंस नाम की चीज़ होती है जो हमारे देश के देशवासी जो होते हैं बाहर विदेशों में काम करने जाते हैं, तो अपने घर के लिए रेमिटेंस भेजते हैं, पैसा भेजते हैं ना अपने घर के लिए, उसको बोलते हैं रेमिटेंस। तो वो रेमिटेंस जो होता है ना वो भी करंट अकाउंट में ही आता है। किस में आता है? यूनिलेटरल ट्रांसफ़र में, ठीक है। तो अगर एग्जाम एक नंबर में पूछे कि भाई रेमिटेंसेज जो होते हैं वो किस में आते हैं, तो करंट अकाउंट में आते हैं, ठीक।
इसके अब देखो करंट अकाउंट की डेफिनेशन क्या होगी? It is that account which includes import and export of goods यानी visible item, import and export of services यानी invisible items, and unilateral receipts and payments. Hindi में सुनो, चालू खाता वह खाता है जिसमें वस्तुओं का आयात निर्यात, सेवाओं का आयात निर्यात और एक तरफा प्राप्तियां व भुगतान को शामिल किया जाता है। दोबारा, चालू खाता वह खाता है जिसमें वस्तुओं का आयात निर्यात, सेवाओं का आयात निर्यात और एक तरफा प्राप्तियां व भुगतान को शामिल किया जाता है। उदाहरण के लिए अगर हमने मोबाइल को आयात किया, इंपोर्ट किया चाइना से, टीवी का इंपोर्ट किया, गेहूं का निर्यात किया, एक्सपोर्ट किया, या सॉफ्टवेयर की सेवा हमने दी किसी देश को, या कॉल सेंटर की सेवा हमने किसी देश को दी, या शिक्षा की सेवा दी, या फिर दान दिया, या फिर रेमिटेंस आया यानी प्रेषण आया। इंग्लिश में भी देख लो इसके एग्जाम्पल्स। तो एग्जाम्पल है कि देखो मान लो मोबाइल का हमने इंपोर्ट किया, टीवी का इंपोर्ट किया, गेहूं वीट का एक्सपोर्ट किया, टीचिंग सर्विस दी, सॉफ्टवेयर सर्विस दी, डोनेशन दी, कॉल सेंटर सर्विस दी, रेमिटेंसेस आया हमारे देश में, या हमारे देश से रेमिटेंस कमा के लेके गए लोग, तो ये सब आएगा करंट अकाउंट में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि कंपोनेंट्स क्या हैं। Components of current account. Current account के कंपोनेंट्स क्या हैं यानी पार्ट्स क्या हैं। तो पहला है विजिबल आइटम्स, विजिबल आइटम्स, दूसरा है इनविजिबल आइटम्स, तीसरा है यूनिलेटरल ट्रांसफ़र। और ये जो है ना विजिबल आइटम्स, हिंदी में इसे बोलते हैं दृश्य मदे, इसे बोलते हैं अदृश्य मदे, और इसे बोलते हैं एक तरफा हस्तांतरण। अब एक काम की बात, विजिबल आइटम्स, अब एक देखो ये भी लिख सकते हो आप कि करंट अकाउंट इंक्लूड्स फॉलोइंग, क्या क्या लिख, क्या इंक्लूड करता है? Import and export of goods, import and export of goods, दूसरा import and export of services, और तीसरा यूनिलेटरल रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स। ठीक है, हिंदी में इसे बोलेंगे वस्तुओं का आयात निर्यात, और दूसरे वाले को बोलेंगे सेवाओं का आयात निर्यात, सेवाओं का आयात निर्यात। और तीसरे वाले को बोलेंगे एक तरफा प्राप्तियाँ व भुगतान, एक तरफा प्राप्तियाँ व भुगतान। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि बैलेंस कैसे निकालते हैं करंट अकाउंट का, बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट यानी चालू खाते का शेष। चालू खाते का शेष निकलता है, पहले ऐसे ही समझ लो, मान लो हमने पचास रुपये की इस बार वस्तुओं का निर्यात किया यानी एक्सपोर्ट किया, और पचास रुपये की सेवा का एक्सपोर्ट किया यानी निर्यात किया, दस रुपये हमें दान में मिले, ठीक, माइनस हमने पच्चीस रुपये की आयात किया वस्तुओं का, पच्चीस रुपये की सेवाओं का आयात किया, और पाँच रुपये हमें बाहर से डोनेशन में हमने दिए, सॉरी हमने डोनेशन में दिए, तो ये टोटल मिलाकर हो जाएगा एक सौ दस, और इसको हम टोटल करेंगे तो हो जाएगा फिफ्टी फाइव, तो ये आएगा माइ फिफ्टी फाइव, यानी एक बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट आया है, यानी हमने दिया इतना बाहर वालों को और बाहर वालों से हमें मिला, सॉरी हमने, हमने बाहर वालों से इतना कमाया, बाहर वालों ने हमसे इतना कमाया, यानी टोटल देखो ऐसे समझो, हमने एक्सपोर्ट किया पचास का गुड्स का, पचास का एक्सपोर्ट किया सर्विस का, दस रुपये हमें दान में मिले, हमने इतना आयात किया और इतना हमें दान में हमने दिए, तो कुल मिला के हमें फ़ायदा हुआ कि नुकसान हुआ? फ़ायदा हुआ कि नुकसान हुआ? हमें हुआ फ़ायदा, क्योंकि हमारा बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट क्या है, पॉजिटिव है। बैलेंस क्या है हमारे करंट अकाउंट का, पॉजिटिव है। यानी अगर balance of current account positive आता है तो अच्छी बात है, गुड, और ये अगर नेगेटिव आता है यानी कम आ जाता है, माइनस में आता है, यानी अगर हमारा ये जो है ना ये एक सौ दस, इसकी जगह होता पचास और एक पचपन की जगह होता सौ, तो माइनस का पचास आता, यानी हमने एक्सपोर्ट कम किया होता, इंपोर्ट ज़्यादा किया होता, जो कि इंडिया में होता है, हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट कम करते हैं। तो आप देखो बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट निकालते कैसे हैं, बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट निकालते कैसे हैं, इसमें लिखते हैं export of goods and service plus unilateral receipt, ठीक, और इसमें से माइनस कर देते हैं import of goods and service bracket open plus unilateral payments, यानी हमने जो दान पुण्य करा होगा, यूनिलेटरल पेमेंट मतलब एक तरफा भुगतान, हमने जो एक तरफा कहीं भुगतान किया होगा। तो इसको ऐसे देखो, मान लो हमने निर्यात किया सौ रुपये का, सर्विस और वस्तु का दोनों का, सेवा और वस्तु का, और हमें दान में मिले बीस रुपये। हमने इंपोर्ट किया मान लो अस्सी रुपये का, और हमने दान में हमने किसी और देश को दिए दस रुपये, तो ये आएगा एक सौ बीस माइनस नब्बे, तीस, बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट तीस। दूसरा केस देखो, मान लो हमने एक्सपोर्ट किया, ये सेकंड केस देखो, मान लो हमने एक्सपोर्ट किया केवल साठ रुपये का गुड्स एंड सर्विस का और दान में हमें मिले दस रुपये, जबकि हमने इंपोर्ट किया मान लो ज़्यादा सौ रुपये का वस्तु और सेवा का और हमें दान में मिले, हमने दान में दिए मान लो बीस रुपये। ठीक है, अब देखो सत्तर में से एक सौ बीस जाएंगे, कितना आएंगे? पचास, माइनस के, कैसे आएंगे? माइनस के पचास। ये दिखा रहा है कि हमारा बैलेंस ऑफ करेंट अकाउंट कैसा है, नेगेटिव आया है, यानी हमने एक्सपोर्ट कम किया है और इंपोर्ट ज़्यादा किया है, ये नेगेटिव में आया ना, तो हमने ये नुकसान देगा हमारे लिए। इसके अलावा होता है balance of trade account, balance of trade account. तो देखो ये भी बैलेंस ऑफ करेंट अकाउंट की तरह होता है, लेकिन इसमें इंक्लूड करते हैं ओनली गुड्स को। किसे? Only goods. मान लो हमने इस बार चालीस रुपये के गुड्स बेचे और बीस रुपये के गुड्स इंपोर्ट किए, तो total balance of current trade account कितना आया? ये हमने इसमें सर्विसेज नहीं ली हैं। मान लो हमने चालीस रुपये की गुड्स बेचे, वस्तुएं बेची और चालीस रुपये की बीस रुपये की वस्तुएं खरीदी इंपोर्ट की, तो इसका फॉर्मूला होता है export of goods minus import of goods. ठीक है, यानी निर्यात वस्तुओं का और वस्तुओं का आयात। ठीक, इसको माइनस कर देंगे तो आ जाएगा। एग्जाम्पल, हमने चालीस रुपये का एक्सपोर्ट किया और साठ रुपये का इंपोर्ट किया, तो अब कितना आएगा? माइनस का, यानी हमारा जो ये है कैसा आया है? नेगेटिव, नेगेटिव ट्रेड बैलेंस। इसको हिंदी में ट्रेड बैलेंस को बोलते हैं व्यापार खाते का शेष, व्यापार खाते का शेष। ठीक है, अब ये व्यापार खाते का शेष कितना आया है? घाटे में आया है, नेगेटिव आया है। ठीक है, इसे बोलते हैं डेफिसिट। नेगेटिव वाले को क्या बोलते हैं? डेफिसिट, यानी घाटे का व्यापार शेष। अब एक सवाल, व्यापार शेष पॉजिटिव अच्छा है कि नेगेटिव अच्छा है? सवाल है कि positive balance of trade BOT अच्छा है या negative BOT balance of trade अच्छा है? तो पॉजिटिव गुड है, इसका मतलब है हमारे एक्सपोर्ट क्या हैं, ज़्यादा हैं। इसको ई एक्स लिख लेते हैं शॉर्ट में, इसका मतलब एक्सपोर्ट ज़्यादा है इंपोर्ट से। और negative balance of payment trade का मतलब है एक्सपोर्ट कम है इंपोर्ट ज़्यादा है। तो balance negative balance of trade क्या है? बैड है। और हमारे देश में हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड कैसा चलता है? नेगेटिव चलता है। पॉजिटिव चलता है क्या? नहीं, पॉजिटिव नहीं चलता।
पॉजिटिव नहीं चलता, नेगेटिव चलता है, ठीक है, क्योंकि हमारे देश के एक्सपोर्ट कम है और इम्पोर्ट ज़्यादा है, और करेंट अकाउंट भी हमारा नेगेटिव चलता है मोस्टली, क्योंकि हमारी सर्विसेज का एक्सपोर्ट भी कम है, ठीक है। तो टोटल जो balance of trade, balance of current account आता है वो भी नेगेटिव चलता है, और बैलेंस ऑफ वो भी, और बैलेंस ऑफ ट्रेड अकाउंट भी हमारा नेगेटिव चलता है।